चैनल को लाइक करे और सब्सक्राइब करे ग्राम नवेगाव खुर्द में दिन दाड़े हुई चोरी सीची टीवी में कैद हुई चोरो की वारदात खैलाजे धाना अंतरगत नवेगाव खुर्द में चोरो ने दिन दाड़े रिटार्ड स्वास्तकर्मी के सुने मकान में चोरो ने घटना को अंजाम दिया है जहां दोलाग छासी हजार रुपे की नगदरासी और लगबग संतावन तोला चानली की चोरी की है घटना के वक्त घरक में ताला लगा कर तैसील में नेटवर्क इंजिनियर संधीब बिसेन कार लेकर काना नेशन पार्क से माता पीता को बड़े भाई के घर से लाने जा रहा थे इसी दोरान उन्हें चचेरे भाई ने बताय की घर का दर्वा जा खुला है इसके मोबाईल से वीडियो कॉल के माद्यम से उन्हें घर के अंदर हुई चोरी का पता चला वहीं हरकते चोरो की सीची टीवी केमरे में भी कुछ कैद हुई है सिकायत पर पुलीस ने घटना इस्तल पहुँचकर निरक्षन किया वहीं मामले में अग्याच्चोरो के खिलाब धाराथ 308C-354 के तहत मामला पंजीबत कर वीवेचना में लिया गया है वहीं पुलीस सीची टीवी केमरे को खांगोल रही है आपका पड़िचे मैं संदीप इसेंग लिवासी नवेगा हुई क्या घटना होई सब घर में चोरी होई कल दिलान 25 तारीको सीची टीवी केमरा की रिकॉर्डिंग अनुसार बारा बच के पचास मेट पर लगबच चोरी होई जो अंदर एंटर किया है जिसने की मेरी मम्मी का केस रखा हुआ जो लगबच दो लाग शालीस हजा और चांदी के कुछ जवरात रखे भी थे जो पचास से साथ या पचास तोला या चारीस तोला चापुछ उन्होंने चोरी घर के ले जा लिए जो सीची टीवी में उनका रिकॉर्ड हो गया है अबक कितने की चोरी हुए अनुमान है अनुमान हे ते लगद दो लाक शालीस हजार ओर जो चांदी की जो रात की अगर किमत लगा तो लगबच तीन लागज थे शुकना देट है पुलीस में है झाला था कोई साख करकर रहे हैं कि आपका परिचिन मैं साइक अपनिशक जियाला पाचे थाना खैरला जी थाना चेतर नवे गाओं में एक चोर की घटना कारीद हुई है क्या है पुरा मामला ग्राम नवे गाओं में संधी पीता प्रभुलाल विसे ने दिनांक 25 शेको रिपोर्ट दर मकान में कोई अध्यात वेक्ति घर में घुशकर उसके घर के जिवरात इंग के चोरी कर लिया है जो लगवग 40,000 इमत उस समय उन्हें रिपोर्टें बताया है जिसकी अपरात पंजीबत कर वी इतना मिलिया गया है उसकी जाट वी इतना जारी है आप देख रहे हैं मालगा खबर